इंदौर पहुंचे लोक निर्माण विभाग के मंत्री RAKESH SINGH ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कांग्रेस और RAHUL GANDHI पर जमकर निशाना साधा। RAKESH SINGH बोले, उनके पास अब काम ही क्या बचा है। मीडिया से चर्चा में RAKESH SINGH ने कहा कि यदि RAHUL GANDHI यात्रा नहीं निकाले तो कई तरह के सवाल खड़े होंगे, चाहे वो टिकटों को लेकर हो या अन्य दलों के साथ सामंजस्य करना हो। यात्रा के जरिए एक तरह से कांग्रेस RAHUL GANDHI को व्यस्त कर देते हैं ताकि वो व्यस्त रहे और कांग्रेस की परेशानियां नहीं पड़े। उन्होंने कहा कि मुझे पता चला था कि वो खाट पंचायत करने वाले हैं, अच्छा है वह ऐसा करे, हम भी यही चाहते हैं। ऐसा करके वह कांग्रेस की खाट ही खड़ी करेंगे। कांग्रेस के नेताओं को बाद में ध्यान आ गया कि ये गलती होने वाली है, इसीलिए खड़गे को आगे कर दिया। NAYAYYATRA हो या पहले की यात्रा हो, इसका मध्य प्रदेश या देश में किसी तरह का कोई असर होने वाला नहीं है। RAHUL GANDHI अकेले पर्याप्त है। जनता को आक्रोशित करने के लिए राष्ट्र विरोधी बातें करके तुष्टीकरण की नीयतों को पूर्णतः स्थापित करने के लिए वे केवल जनता को आक्रोशित करने का काम करते हैं, जो वह बखूबी कर रहे हैं। बीजेपी का मानना है कि इस तरह की यात्राएं जब भी RAHUL GANDHI करते हैं, इसका कांग्रेस को नुकसान ही होता है। कमलनाथ द्वारा मध्य प्रदेश में बारह से पंद्रह लोकसभा सीट जीतने का दावा करने के सवाल पर RAKESH SINGH ने कहा कि कमलनाथ ऐसा नहीं बोलेंगे तो क्या कहेंगे। बड़ी मुश्किल से वह अपनी स्थिति को बचा पाए हैं, ऐसा कहना उनके लिए आवश्यक भी है। कमलनाथ कहीं भी यह नहीं कह रहे हैं कि हम उनतीस में से उनतीस या पच्चीस सीट जीतेंगे। कांग्रेस अपनी हार पहले ही मान चुकी है। वह जानते हैं कि इस बार उनतीसवीं सीट जो छिंदवाड़ा की है उसे भी बचाना मुश्किल है।
जी के पास में या कांग्रेस के पास में अब काम क्या बचा है? यदि वो यात्रा ना निकालें तो कई तरह के सवाल खड़े होंगे, वो टिकटों को लेकर हों या अन्य दलों के साथ सामंजस्य को लेकर हैं। तो एक तरह से कांग्रेस राहुल जी को इंगेज कर देती है ताकि वो इंगेज रहें तो कांग्रेस की परेशानियां ना बढ़ें। अब जैसे उन्होंने अभी मुझे पता चला था कि खाट पंचायत करने वाले हैं, लेकिन कांग्रेस के नेताओं को बाद में ध्यान में आ गया कि ये गलती होने वाली है और इसलिए खड़गे जी को आगे करके उन्होंने फिलहाल उसको बढ़ा दिया है। तो राहुल जी की NAYAYYATRA हो या पहले की यात्राएं हैं, उन सब का मध्य प्रदेश पर या देश में किसी भी तरह का कोई असर होने वाला नहीं है। RAHUL GANDHI जी अकेले पर्याप्त हैं जनता को आक्रोशित करने के लिए, राष्ट्र विरोधी बातें करके, देश विरोधी बातें करके, तुष्टीकरण की नीतियों को पुनर्स्थापित करके वो केवल जनता को आक्रोशित करने का काम करते हैं और वो बखूबी कर रहे हैं। उम्मीद करेंगे कमलनाथ जी अब ये नहीं कहें तो वो क्या कहें। बड़ी मुश्किल से वो अपनी स्थिति को बचा पाए और ये कहना उनके लिए आवश्यक भी है और ज़रूरी भी है। और आप देखिए, कमलनाथ जी कहीं भी ये नहीं कह रहे हैं कि हम उनतीस में से उनतीस सीटें जीतेंगे या अट्ठाईस सीटें जीतेंगे या पच्चीस सीटें जीतेंगे। कांग्रेस अपनी हार पहले ही मान चुकी है। वो जानती है कि इस बार तो उनतीसवीं सीट जो छिंदवाड़ा की है वो भी कांग्रेस को बचाना कठिन है।
बहरहाल लोकसभा चुनाव के पूर्व पार्टियों ने एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करना शुरू कर दिए हैं। इंदौर से राजीव टाइम्स की रिपोर्ट।